नमस्कार साथियों आप सभी का आपके अपने चैनल लाइन शेड में मैं वनिश्मिय आलता है दिल से स्वागत और भी नंदन करता हूँ मेरे प्याले साथियों मेरे शेर और शेर्णियों मेरे काजू कतलियों हो जाओ तर्यार और अब आपको होने वाला है सामजिक विग्यान से प्यार तो हम लोग अध्याइती निर्दंदा शुरू कर चुके थे निर्दंदा में हम जाना निर्दंदा गभी होती है कैसे हो TH किस परकार से वो इनसाम को इतना जटनी कर लेती है कि उसके लिए फासी का यो फंदा है वो पर जाता है वो उसको आसान लगता है कि अर्फास सिखा करें मर जाना चाहिए परन्तु आज जो हम लोग जानेंगे कि हमारे देश में कुछ ऐसे सम्मू है ऐसे कुछ गुरूप है जो विशेश करके गरीब है वह कौन से वर्ग है उनके बारे में जानेंगे हमारे जो राज् देखेगा हम लोग आज जो शुरू करने जा रहे हैं वो है निर्धनता एक चुनोती अध्यातीन का लेक्षे नमबर दो तो अब गरीबी हम लोगों ने महसूस करा है जो गरीबी है यह बहुत बेकार चीज है ठीक है बहुत मतलब बच्चे स्कूल नहीं जा पाते हैं अगल एक परकार से सरकारें बताती हैं कि वह 400 केलेरी गाउं में होनी चीए 200 केलेरी शेहरों में होनी चीए इस परकार की बात हम लास्ट वीडियो में देख चुके हैं आज जो हम लोग शुरू करने जा रहे हैं वह है आज सुरक्षित सम्हों देखिए अब बात ऐसी है कि हमारे देश में क्या रहा है कि आर्थिक परेशानियों के साथ साथ आर्थिक परेशानियों तो रही हैं पर हमारे देश में कुछ सामाजिक स्थित्या भी रही हैं कुछ सामाजिक स्थित्यों को भी समझना चरूरी है वह हम आजादी से पहले एक बहुत बड़े वर्ग को पढ़ने का, लिखने का, बोलने का अधिकार तक भी नहीं था, ठीके, जिसे हम लोग दलिस समाज केते हैं, पिछडी जातिया केते हैं, ठीके, महिला हैं, उन लोगों को पढ़ने, लिखने का, बोलने का इनका अधिकार नहीं था, और बहुत बुरी दैने स्थिति पर थे, मत काफी वर्गों में बट्टे हुए थे तो वो जो समाज है जो हजारों सालों तक पिछड़ा हुआ रहा उसका परभाव आज तक भी हम हमारी वियस्ता में देखते हुआ रहे हैं आज भी उनको रोजगार कब मिलता है आज भी इनके साथ कही ना कहीं पिछड़ापन होता है य हमारे देश में क्या है वर्गी करन हुआ है तो आपको क्या है जाती के आदार पर और आपको महिलाओं के साथ क्या है थोड़ा सा भेदबाव देखने को मिलेगा उसके अलावा क्या होगा कि आपको जो ग्रामिंट छेतर के जो मजदूर है उनके साथ भी क्या है थोड़ा स पर गरीबी के साथ सामजिक भेदवा होना ये और भी बुरी बात है आप पेसा नहीं कमा पा रहे होगी है तो एक अलग बात है पर उसके साथ आपको को ये बोले अरे तू तो उस जाती है क्या करेगा तू लड़की है घर का काम करना घर का काम करके खुश रहे क्या करेगी भ से सब्सक्राइब परफ करना पुरा होता हैं तोिस अनुसंते जादा गरीबी है ज्छापाइब्थ निर्धणता के सबका वर्ग है एक गुरूप है तो इन में से सबसे ज़्यादा निर्जनता के परती असुरक्षित कौन है गरीबी के परती असुरक्षित उनको सुरक्षित महसूस नहीं हो रहा वह सुरक्षित क्यों नहीं करता है पहली बात हो सामाजिक भेदवाग और उसके साथ उनके सा किया है गरीबीवी तो कौन से हैं अनुसुत जाती और जंजाती के परिवार है इसी परकार आर्थिक सम्मुऊं में सरवादिक आश्रक्षित सम्मुऊ ग्रामिन करशित सर्मिक परिवार और नगर अनिय मझू परिवार है जोको आप के पर आर्थिक समू में क्या है जब आप गरीब से अमीर बन जाओगे तो आप अमीर केलाओगे और आप अमीर से गरीब केलाओगे तो गरीब केलाओगे तो क्या है यह तो सामाजिक समू है हमार समाज का क्या है एक हिस्सा होता है एक समाज की पेचांसी बन जाती है पर आर्थ क्या है गरीब है वो लोग क्या है गरीब है क्यों है बात हम लोगों देख़ी थी पालंपूर वाले में कि किसान-अमीर होता है उसके बाद नगरे आनियत मझदूर वह इंघर में जो आप देखा भी करा करो कि इस जग आधे होती है जहांतना सारे दूरों में होगी, यह देखी यह फिर झोटे हैं इंसांते हैं, इन समाजिक समोओं लोगों के पास है इनकम बॉर्बरबर नहीं है विए किसी इंकम बढ़ेगी तो आपका जियो नियापन करने का आपका लिविंग ओफ इस्टेंडर्डर्ड वो बढ़ जाएगा जैसे जैसे पेसा बढ़ता जाएगा मेरे पास तो क्या होगा मैं अच्छी चीजे खरीदूगा गर मैं अच्छा मकान बनाऊंगा अच्छी ड्रेसिस खरीदूगा अच्छा मोबाल खरीदूगा घर में पहले पंका था फिर कूले लगाऊंगा फिर ऐसी लगाऊंगा गाड़ी खरीदूगा तो क्या होगा जैसे जैसे हमार इंकम है और कुछ परिवारों के फास बिलकुल भी इंकम नहीं है कुछ संदर्बों में महिलाओ, वर्द लोगों और बच्चेों को भी ढंक से परिवार के उपलब संसादनों तक पहुत से बन जीत मैंने अभी आपको क्या कहा था शुरु आत्मी, सामाजी कुबर की करन वाई, आपको जाती कि आदार पर तो देखने को मिलेगा उसके साथ, महिलाओं के साथ पर आपको देखने को मिलैगा, घाए, गाओं में मजदूर है उनके साथ भी आपको देखने को मिलागा अब महिलाओ के साथ एको कुछ Corinthians अंदर्ब में मतलब कुछ जगे कुछ बातों में आपको क्या है उनके साथ क्या होता है उनको कुछ संसादन नहीं मिल पाते हैं उन तक कोई सेवा नहीं पोच पाती है कुछ बच्चेया होती है जैसे अब होता है सिक्षा के मामले में होता है कि वह सिक्षा के मामले में क्या होता है गर के लोग बच्चेयों को अलाओ नहीं करते हैं बच्चेयों को अलाओ नहीं करते हैं कि वैट आपको पढ़ने के लिए जाना चाहिए अब तो वैसे काफी परिवर् इस चार्ट को थोड़ा समलुक समझ लेते हैं इस चार्ट में क्या बताया गया है कि बैइ सबसे जादा कौन सा सामाजिक समूग गरीबी को देखता है इसमें ये बताया गया इस वर्ग में परती सो पुरुष में से निर्दंधा की संक्या कितनी है बैइ हर वर्ग में से सो पुरुष में से कितने पुरुष क्या है गरीब है कितने पुरुष जादा गरीब है अनुसुची जन जाती में तो है 43% 43 मतलब हर सो में से 43 जो पुरुष है वो गरीब है अनुसुची जाती में 29 है 29 ठीक है भारती निर्दंता अनुपात ओसत 22 अनियत कर्शी सर्मिक गरामिन 34 और अनियत गेर कर्शी सर्मिक सहरी 34 अब इनका बास समझा वही ये तो अनुसुजी जाती कि है जिन में क्या है 43 है वही हर 100 पुरुष में से 43 क्या है निर्दंता है गरीबी है अनुसुजी जाती में 29 ठीक हर 100 में से 39 है ये क्या है आपको घूसट बताए भारती निर्दंता अनुपात औस्ट बाये पूरे भारत का जो एक औस ता ही 22 हर 22 पुरुष क्या है निर्दंध गरीबений ये क्या है गरामिन चेतरे में गाओं में जो कर्शी सर्मिक है जो खेती बारी कर रहे हैं खेती बारी कर रहे हैं नोकर का काम कर रहे हैं उन वो कितने हैं 34 हर सो में से 34 क्या हैं गरीब हैं और आनियत गेर कर्शी सर्मिक शेहरी और शेहरों में जो गेर कर्शी का काम कर रहे हैं ठीक है गेर कर्शी की जो नोक परशी शर्मीक है या जिनको आस रोज मजदूरी नहीं मिल रही उन लोगों में भी आपको क्या है गरीबी देखने को मिलती है तो ये तो हमारे क्याता कि सामाजिक समू में किस परकार से गरीब ही अब अगर हमने सवाल सीप पूछा के कौन से सामाजिक समू सबस्यादा गरीब होते हैं तो हमें 4-5 line of answer लेक cœur में आपको आसम जहती जाती City के लोग जादा गरीब हैं राज्ये की दूसरे राज्ये में कितनी ऐसामानता हैं जैसे आप मालो कि उत्रा खंड और केरेल में अगर हम लोग तुलना करें तो कौन सा ज़्यादा गरीब है और कौन सा कम गरीब है ठीक है किसकी स्थिती अच्छी है अब गरीबी का हम लोग पता किससे लगा ही है मिया आकलन पेले कर चुके कि वैस किह चूश सो के लेडी मिलनी चाई इन गिस सो के लेडी मिलनी चाई आठarto सोला रुपे मिलने चाई तो यह लोग हम पता कर चुके तो पर अब कौन सा राज्ये में असमानताय जादा है और किस प्रकार से वो असमानताय घटी है या भड़ी है वो हम लोगों को देखना है परतेक राज्ये में निर्धन लोगों का अनुपात एक समानी अब हर राज्ये में का है जरूर हिक कि सारे जगे आ आपको निर्धन बराबर मिं लें एस सा नही है कि उत्तरा खंड में अगर हर सो में से 20 लौक गरीब है तो जरूर हिक परतिशैत नहीं जरूर किừ मिल सकते हैं वो आपको बराबर मिले, यह जरूरी नहीं होता है. वर्ष 2.11.12, भारत में निर्दन्ता अनुपाद 22 परतिशत है. मतलब क्या है, जितनी भी आबादी हमारी है, उसकी 22 परतिशत आदब रदी क्या है, निर्दन्ता रेखा से नीचे है, वो क्या है, गरीब है. और इस में हमारे क्या है, गराओट आईए. अब गराओट कैसा आईए, उस वाद करतों समझेगा, वह 13 में, 14 में, ये 49 में, ये क्या था? 45 परतिशत है. कितना था? 45 परतिशत है. कितना? 45 परतिशत. उसके बाद आजाओ दो हजार चार पांच में ये गिर करके कितना हो गया ये हो गया 38 परतिशत उसके बाद 2011-12 में कितना हो गया है ये हो गया है कितना 22 परतिशत और आने वाले समय में धीरे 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 क्या है और भी गिरावट आ जाएगी और अब भी भी क्या है इस आकड़े होते हैं वो आकड़े में एक्जेक्ट याद नहीं रखने होते हैं हमें सिर्फ ट्रेंड देखना होता है कि क्या गिरावट हो रही है या भडोतरी हो रही है तो यहां पर क्या है गिरावट हो रही है और अगर निर्धनता में गिरावट हो रही है तो यह भारत के ल प्रभावित किसी को कर रही है तो वो भौश्य को कर रही है ठीक है हमारा आना वाला भौश्य जो है हमारा फ्यूचर जो है इस देश का वो यह बच्चे है अब इन बच्चों के पास मतलब इनको पता नहीं होता है कि हमने अब भी खाना खाले है तो शाम को खाना खाएंगे ग्राइंगे कैसे स्ट्राइब चुल राएंगे कि कुछ ए टाइम पर इनको कुछ अक्छा Represent करें तो सब चल रहे हैं कुछ राज्य जैसे मद्यप्रदेश, आसम, उत्रप्रदेश, भ्यार, और उडिसा में नेधन था, अनुपाद राष्ट्रे अनुपाद से जाद है, अब देखो क्या है, यह ऐसे राज्ये हैं, जहां पर क्या हो रहा है, कि बहुत जादा, मतलब हमारा कितना है 22 परतिशत, पुरे देश का जो अनुपाद है, वो तो 22 परतिशत है, और इन राज्यों का 22 परतिशत से भी जादा है, इन राज्यों का क्या है, 22 परतिशत से भी जादा है, मतलब यहां पर क्या है गरीबी, पुरे देश के एवरेट से, पुरे देश में 22 परतिशत गरीबी है, तो इन से बढ़िया से बढ़िये पढ़ाई करके सिस्टम में जाओ और इस गरीवी को दूर करो बिहार में 33.7% और ओडिसा में 32.6% निर्दंता आज भी मुझूद है और पुरे देश की कितनी 22% है पर इनकी वहां से भी क्या है जादा है वहां से भी क्या है इन लोगों की जादा ह है तो हम लोग देखो देखो मैं आपको दिखा देता हूं यह तो राव यह भी हार तो बिहार वालो निर्दंता को दूर करो गरीबी अटाओ वहां से ठीक है जल्दी से पढ़ो लिखो और अच्छी जगे पहुच करके आप उसे अटाओ यह ओडिसा है यह ओडिसा ओडिसा का तो मतलब मैं पर्सनली खुद कहता हूं कि मैं ओडिसा गया हुआ हूं और जब मैं ओडिसा वहाँ जाकर करके देखा ना सच में आपको एक तो विकास है ना जो डेवलेमेंट है वो भी आपको नहीं देखने को मिलेगा मतलब नेशनल हाइवे पर आपको दुकाने देखने को नहीं मिलती है ठीक है उसके अलावा वापर क्या है हर चीज काफी चीज सस्ती भी है सस्ती इसलिए क्योंकर क्यों काम करते है और अच्छा पैसा काम ले जा भी कैसेजे करते हैं यह एक बहुत अच्छी बात है पर वह क्या है वह गरीब को दर्शाता है कि वहां पर क्या है लोग भूट गरीब हैं मोशे को ऑपे और देखा है कभी भी पीर knocked नियुकि आना नहीं को अपि उस बात को देखा है सच में वह राज्य काफी तुल्ल clips अंदर्प्रदेश तमिलाडू गुज्याट और पच्ची मंगाल में निर्दन्ता में उलेक्षोनी गुरावट आये पर क्या है भाई केरल में महराष्ट्र आंदर्प्रदेश है मैं अच्छी गिरावट आई ए उसके बाद इन्हों ने बोला आंदर-प्रदेश तो यह रहा आंदर-प्रदेश उसके बाद इसने बोला थामिल नाड़ू तो यह रहा तमील नाड़ू हमना आपको दिमाग में बातों को रखना है सिर्फ यह गुजरात और ये है पच्चिम बंगाल पच्चिम बंगाल में स्तिती सुद्री है पर फिर भी जो गरीब ही है वहाँ पर पच्चिम बंगाल में है मतलब इन सभी राज़ों में के स्तिती सुद्री पर गरीब ही अभी भी क्या है मोजुदे औरिसा की एक अच्छी बात अभी आपको बताता हूँ, जो अच्छी बात है वो अभी है, अभी क्या है आप सबको बता है, ओलम्पिक चल रहा है, सबको बता है टोक्यो ओलम्पिक चल रहा है, टोक्यो ओलम्पिक में होकी की जो टीम है, हमारे पुरुषकी और महिलाओ की जो स्पॉंसर करते हैं और उनकी क्या है कंपनियों के नाम लिखे होते हैं टी-शिट्स पे उन पर इस बार जो करा है वो ओडिसा सरकार ने करा है और जब अभी टीम में जीती तो मतलब हांके जो मुख्य मंत्री नवीन पटनायक साब ने मतलब खड़े होके उनका उसला वर्दन ठोम करने में परांपरिक रूप से सफल रहे केरァर ने मानों संसादन विकास पर अधिक ध्यान दिया अब इन दोनों जग делать पर किया हुआ है इन दोनों जगणphin कर्षी के कारण है क्टि के कारण च्यादा लिए जपिश्ट है तो यह बहुत अच्छी बाहत है, इन्होंने तो ऐसे दूर कर ली, केरल ने क्या करा, केरल ने मानो संसाधन पर, अब मानो संसाधन भी हम लोग पढ़के आ चुके, वहां के लोगों की सिक्षा पर, स्वास्ते पर हम लोगों देखा था, हर्याणा में क्या है, सिश्वी उम्र बहुत कुछ करना वालने लिए बाकी है, पच्चि ममंगाल में भूमी सुदार उपाईयों से निर्दंता कम करनेमें साहिता मिली, अब क्या होगा, पच्चि ममंगाल में क्या करा, भूमी में सुदार करा गए, ठीक है, लैंडी रिफॉम क्या गया, अब आप उच्यों किय करा गया है तो हमने देखाता है सब क्या भूमी आई समान वित्रत होती तो फिरकार कुछ ऐसा खारून बनाती फिर इतनी भूमी आपके पास होनी चीए इस भूमी पर एसा होना चाहिए तो में पर भूमी सुधार कर लोगों को रोजगार प्रोवैट कराने की सरकार ने को पड़ा हो तो अभी सुन लीजेगा. सारजनिक वित्रान पंणाली. इसे इंगलिश में कहता है Public Distribution System. इंगलिश में से का जाता है PDS Short में. देखो ये क्या होता है? सारजनिक वित्रान पंणाली क्या होती है? आपने कभी सुना वहागा गरीबों को सरकार 2 रुपे के लिए गयों में दे रही है एक किलो रुपे चावल दे रही है पांच रुपे में तेल दे रही है यह सब क्या है यह सारवजनिक वित्रण प्रनाली के तहती है सबके लिए क्या हो वित्रण करा जाए उन्हों को सरकार ने पहुचा है यह देखो यह क्या है हमारे पास पूरे हर राज्ये की एक चोटी सी टेबिल है उसमें बताया है कौन से राज्ये में कितनी है तो अब यहां से देखो हम गिरावट की तरफ दिख रहे है सबसे जादा भिहार में भाई 33.7 परतिशत तो उसके आद ओडिसा 32.6 परतिशत असम 31.9 परतिशत मद्य परदेश 31.7 उत्रपरदेश 29.4 करनाटक 20.9 पच्चे मंगाल 19.9 महराष्टर 17.4 गुजरा 16.6 राजस्तान 14.7 तिरुपुरा 14 तमिलाडू 11.3 हर्याना 11.2 दिल्ली 9 9.9 आंदर प्रदेश 9.2 पंजाब 8.3 हिमाच्र प्रदेश 8.1 और केरल 7.1 अमतलब इस गर्याफ के अनुसार 211 की जन गन्ना के अनुसार है इस 211 की जन गन्ना के अनुसार अगर हम लोग देखते हैं तो देखो सभी राज्यों में क्या है वैसे तो कम हो रही है जैसा कि व जो कि अभी हमने चर्चा करी थी 22 परतीशत है और समय के साथ इसमें गिरावट आई है और विसमें क्या है गिरावट आईगे और जब समय के साथ 2.21 की जन गन्ना होगी हमारे पास कोरोना महामारी के दोरान नहीं हो पाई नहीं तो अब तक तो हो जानी चाहिए ती तो आप ने देखा होगा हर 10 साल बात क्या होता जन गन्ना होती है ठीक है लोग आपके घर पर आके पूछ के जाते हैं वह आप घर में कितने लोग हो किन चीजों का इस्तमाल करते हो बच्चे ने कितनी पढ़ाई करी है कितनी नहीं करी है तो क्या है पॉपुलेशन की काउंट को ने निर्दधन्ता परिदर्श्य है अब भाई हम लोगोंने हमारे डेश की बारे में जान लिया हमने हमारे एक एक राजी के बारे में जान लिया अब विश्व से कौन बतायागा कि हमारा देश अच्छा है धूसर देश वेकार तो वेश्विक पुरे वर्ड से निर्धनता पुरे वर्ड में जो निर्धनता का परीदर्शिय निर्धनता की जो इस्तिति है उसके बारे में हमें जानना है विविन देशों में अत्यंत आर्थिक निर्दंता विश्यू पेंग की परिभाशा के अनुसार परती दिन डोलर 1.9 से कम पर जिवन निर्भा करना में रहने वाले लोगों का अनुपात 1990 के 36 परतिश्यत से गिरकर 2015 में 10 परतिश्यत हो गया है है अप देखे आप सब से पहली बात तो क्या बोला है विविन देशों में 28 निर्दंता अत्यंत बहुँ जादा बहुँ जादा जो गरीवी है आर्विन निर्द्थन बहु जादा जो गरीब है किस ने कहा है विश्यूत किने का है किको किसको का है परती दिन मतलब क्या है हर एक आदमी नहीं और इसे नीचे कमारा वो क्या है गरीब है according to the world bank विश्यू बैंक अब विश्यू बैंक क्या है तो विश्यू बैंक की 1944 में 1944 में स्ताबना करी गई थी 1944 में स्ताबना क्यों करी गई क्योंकि 1949-1945 के विचो विश्यू युद्ध दित्ते हुआ second world war हुआ और जब second world war हुआ नहीं तो काफी छोटे छोटे बड़े-बड़े देशों का बहुत नुक्सान हुआ पूरे तबाह हो गए थे फिर एक साजा बात करी गई ठीकषे एक साजदारी करी गई हम सब मिलकर के क्या करते हैं वापिस पूर्ण गठन करते हैं पूर्ण निर्मान करते हैं जो देश बिल्कुल तहस नहीं सहुँद चुके उनका पूर्ण निर्मान करते हैं हम आर्थिक मदद करेंगे देशों की तो अब भी 192 के अरांड एक सो ब्राण में देश किया है विशुबेंग के आज मोजुदा इसकते में क्या है मेंबर से और वहां से विशुबेंग क्या करता है इनको लोन देता है उसके जिससे के आप अपने देश में अच्छे अच्छे काम करवा सकते हो वड़े उशर्केय बनवा सकते हो अच्छी श्कूल है めलेगा ऌटिब को बीसे सरकार को पेसा देता है ऐसा नहीं कि आप उठके चले जो चलो अब आप पूछो कि इसका हेड़कॉर्टर का है सर पेसे लेने के लिए में कहां जाना पड़ेगा तो ही हेड़कॉर्टर तो आपको अमेरिका में मिलेगा वाशिंटन डी-सी में ठीक है तो पर यह आपको पेसा किरावट आई है और यह पूरी दुनिया के लिए क्या है अच्छा कदम है अच्छा साइन है कि लोग क्या है दिरे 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 गरीबी रेखा से बाहर आ रहा है यह बढ़िया बात है पर कोरोना महमारी ने फिर से लोगों को गरीबी की रेखा में जकर लिया है तो यह क्य आर्थिक प्रगति मतलब क्या है प्रगति करिए प्रोग्रेस उन लोगों ने क्या रही है ठीक है तो ज्यादा आर्थिक प्रगति होने के कारण और मानों संसाधन विकास मतलब मानों का विकास करा उन्होंने मानों को पुंजी बनाया है बोज समझकर उनको नहीं पाला क्या ह करके उनका काम करा ब्रहत निवेष निवेष जो आए उसके करनं चीन और एश्या के देशों में निर्दना विशिष कमी आई चीन को आप जानते ही हुआ हुआ है। और एशिया क्या है एशिया साथ महाधीपों में से एक महाधीप है जिसमें से क्या है हमारा भारत भी एशिया में ही आता है तो यह आपको क्या है यह आपको एशिया का चित्र दिखाया गया है और इसमें मेरा भारत कहां पर है मेरे विद्यारते हो मेरा भारत यह भारत तो यह दुनिया में सबसे महान कौन सा देश है विया मेरा भारत सबसे महान है विया इससे महान कोई भी नहीं है तो सबसे महान और यहां पर तो यह तो आपको चीन तो दीखी रहा होगा यह बिल्यू बिल्यू में पुरा चीन दीख रहा होगा दक्षिन एसिया के देशो भारत पाकिस्तान श्रीलंका नेपाल बांगलादेश भुटान में नेजरनों की संक्या में गिरावट इतनी तिवर रही है मतब बहुत अच्छी तरीके से क्या है भारत में भारत में भी नोटिस खराता भाई भारत में पहले तो क्या था 45 परतिशत फिर 38 परतिशत फिर 22 परतिशत मतब गिरावट देखो न तो तीवर तरीके से बहुत तेजी स्पिट से क्या है गरीबी में क्या है गिरावट आईए दक्षिन एश्या के भाई यह पूरा जो एश्या है इसका उपरी वाला भाग उत्री और इसके नीचे लिए वाला भाग यहां से क्या हो जाएगा दक्षिन हो जाएगा तो इसमें यह सारे पाकिसान, भारत, बंगलादेश, मयन, मारी य तальफिन, भिन निर्धनता रिखा परीवाशा के कारण भारत में भिन निर्धनता राष्ट अनुमान से अधिक है, ब मतलबर इफ चुली है, जगांधा मैं अपफिन, जग अलग समय के जगे कि अलग अर्ग निर्धनता रिखा ह कि होती है, वह सब क्या है, अमरिका है तो आप लोग क्या हो गरीब व तो अलग अलग निर्दंता रेखा कि परिवाश्चा के कालें भी हो रहा भारत में भी निर्दंता राष्णियाए अनुमान से अधी में तौ वहाँ पे क्या है जू घृत में अनुमान है हिमारा उस से क्या थोड़ा सा अधी में उस लोग ज़्यादा मानके चलते हैं कि इससे निदनता रेखा इससे ज़्यादा कमाने वाला निदन नहीं होगा अब यह क्या है विश्व बैंक के दुवारा जारी करीगी एक लिस्ट है उसमें बताया गया है कि परते दिन डॉलर 1.9 से कम पाने वालों की संक्या कितनी है वाई नाइजिरिया में नाइजिरिया 53.5 मतलब हर सो लोगों में साब मानलो कि 53.5 लोग क्या है जो एक पॉइंट नो टोलर से कम कमारे बांगलादेश में 14.8 भारत में 21.2 यह साल बताये में 2009 का 2016 का 11 15 15 15 17 16 ठीक है पाकिस्तान में 4 चीन में 0.7 ब्राजिम में 3.4 इंडोनेस पांच पॉइंट साथ और शेलंका में 0.7 देखो अब क्या है भारत में 21.2 यह बहुत ताजब वाली बात है कि भारत में 21.2 पर पाकिस्तान में 4 पाकिस्तान के तो इस्तित्य और भी बुरी है तो थोड़ा सा क्या है आकड़ों में उपर नीचे हो जाता है पर हमें सिर्फ इतनी बात ध्यान रखनी है कि हमारे भारत की इस्तिति में सुधार आया है हमने गरीबी में गिरावट लाई है अब आ जाते हैं अब मेहनत करें और मजबूत बने ठीक है तो अब हमें कुछ आपको सवाल है उन सवालों के जवाब देने भाद में निर्दंता में अंतराजी समानताओं के बारे में आपको बताना है तो अभी तो पूरा पढ़के आये या परत्यक राजे में निर्दंता लोगों का अनुपात एक समान नहीं है बिल्कुल नहीं है वर्ष 2011-12 भारत में निर्दंता अनुपात 22% बिल्कुल है और अभी हमने पढ़ा है कितना हो गया कितना हो गया था वाई पहले 45 फिर 38 और फिर 22 प्रतिश्य और आगे भी गिरे गए कुछ राज्य जैसे मद्यपर्देश असम उत्रपर्देश बिहार और ओडिसा में निर्दन्ता अनुपात राष्ट्य अनुपात से जाद हैं मैं आपको यह वापिस एक्स्प्लें नहीं कर उलेख्णी गिरावट आई है पंजाब और हर्यान जैसे राज्य उचकर्शी वर्दी दर से निर्दन्ता कम करने में पारंप्रिक रूप से सफल रहे केरल में मानों संसाधन विकास पर अधिक ध्यान दिया है पच्चे मंगाल में भूमी सुधार उपायू से निर्दन्ता अगर हम लोग करते हैं तो इसकी लिए अबर पास सामने क्या-क्या मुख्य चुनती है और वो चुनती को क्या से सामना करना हो देखो ग्रामिन और सहरी चेतरों में और विविन राज्यों में निर्दन्ता में व्यापक असमानता है वह हमने बाद देखें ग्रामिनों में गाओं में और शेरों में और अलग-अलग राज्यों में क्या है डिफ्रेंस है गरीबी में डिफ्रेंस कहीं जादा है कहीं कम है आशा है मैं उमीद है कि आने विलैंगे 10 15 सालों में क्या होगा निर्दंता में जरूर गिराव्ट् आएगी क्यों कि सरकारे अच्छे कारे करते है निर्धन ता उन्मुलण नमुलण मत्व खटम कर देना निर्धन निर्धन तो को खटम करना हमेश़् है गती से लक्षीर है हमारा एक प्रोग्रस्ट्वी लक्षर है हम लोग गती, हमने गती स्पीटी पप्री, ऐसा नहीं हो रहा कि पहले निर्दन इतने कम थे, अब जादा हो गए, नहीं, हमने गती सी ले, हमने गिरावटी करी है, वापने कि हमने गिराये ही है, और हम हमेशा क्या रहे हैं, आशावादी सोच की तरफ रहे हैं, कि हम गरीबी साल तक में मों लोग क्या करपाएंगे सभी लोगों तक क्या करपाएंगे कि एक noon-time आये एक इतनी minimum income तो उनको दे पाएंगे जिसे कि उनका क्या हो पालण-p委िशन अच्छे सो हो सको उनका जियो, अपन अच्छे से चल सके सभी को स्वास्ति से वा शिक्षा और रोजगार सुरक्षा अप्लब्त कराना लेंगिक सम्ता था निर्धन का सम्माज जैसे बड़ी चुनतिया हमारे लक्षे होंगी तो वाई क्या हो सभी को स्वास्ति देना हमाली चुनति है ठीक सिक्षा प्रोवाइड कराना सबको रोजगार देना और लेंगी मतलब लिंक के आधार पर महिला पूर्श में समानता हो निर्धनतों को सम्मान उनको सम्मान दे रिस्पेक्ट मिले उनको समाज में ऐसी बड़ी चुनतिया हमारे सामने जाती व्यवस्ता हम लोग पढ़के आए क्योंकि आज सुरक्षी सम्मों में वह जाती की सम्मों हैं जो क्या है पिछड़े में या सामजी ग्रूप से पिछड़े में बाल मस्दूरी का भी अस्तित्व भी हमें मिटाना होगा और काफी क्या होता है जब कोई परिवस्ता गरीब होता है तो छोटा बच्छा होता है उसको भी काम पर बेज़ देते हैं चल तू मेरे साथ काम पर चल वहां पर काम पर जा वहां पर तो इतना पे समिलेगा 300 घर में काम आएगा तो बाल मस्दूरी को जाती विवस्ता को इनको मिटाना भी हमारा क्या है उद्देश यह है कि वह जाती विवस्ता ना रहे बाल मस्दूरी हमारे सवाल नमर तीन वेश्विक निर्दन की परिवर्तियों की चर्चा करें तो यह अभी तो बढ़का है वि इबरार्तिक प्रगति के कारण क्या हुआ है? चीन और एशिया के देश उनमें गिरावट आईए गरीबी में दक्षिन एशिया के देश जैसे भाराश, श्रिलंका, बंगलादेश, बुटान इन सब में भी कहा हुआ है गिरावट आईए और भारत में क्या है? अलगलग निर्धनता रेखा होने के कारण क्या हुआ है? कि थोरा सा हमारा जो अनुमान है, जो हम लोग मानके चलते हैं, वो ज़्यादा चलते हैं इसे के साथ हमारा क्या है? आज का जो वीडियो लेक्चर है, यहां पे खतम होता है तो यह निर्धनता अध्याद तीन का लेक्चर नमबर दो था मेरे प्यारे सात्यों इसमें आपको अगर किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम आई हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछेगा और बाकि अच्छा लगा हो तो तावरत और कमेंट कर दीजीगा सर कि अब हम हो चुके हैं तयार और हमें होने लगा है सामजी की वियान से प्यार और मेरे बच्चों मेरे आप से निवेदन है अब भी भी हमारे देश पर है पूरी दुनिया पर है इसलिए आप घरों से ना निकले और जब जाए तो मास्क सेनेटाइजर को अपना दोस्त बना ले अपना साथ ही बना ले हमेशा साथ लेकर के जाए और घरों में रहें सुरक्षित रहें और बाकी अपने परिवार अपने चैनल लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें थैंक ये सो मच